और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि ब्यूस्टर का नियम क्या है। ये काफ़ी भी भी प्रश्न है दोस्तों कि ब्यूस्टर का नियम क्या है। तो पारदर्शी माध्यम के लिए ध्रुवण कोण की स्पर्श जया अपवर्तनांक के बराबर होता है, तो इस नियम को ही ब्यूस्टर का नियम कहते हैं। और म्यू बराबर जो होता है टेन I P. ये जो आप गणितीय मान दिख दिखाई दे रहा है आपको स्क्रीन पर, ये ऑब्जेक्टिव में हंड्रेड परसेंट आपके बोर्ड एग्जाम में इस साल आने वाले हैं। यानी कि बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि ब्यूस्टर का नियम संबंधित है, तो ऑप्शन में रहेगा cos I P, tan I P या कॉस स्क्वायर I P या टेन स्क्वायर I P. तो आप देखेंगे ऑप्शन पर जो ज़्यादातर ये सी में ही रहता है, तो आप सही मार दीजिएगा, एक नंबर आपका पक्का हो जाएगा। और यहाँ पे ये दो नंबर के लिए सवाल है, तो पारदर्शी माध्यम के लिए ध्रुवण कोण की स्पर्श जया अपवर्तनांक के बराबर होता है, तो इस नियम को ही ब्यूस्टर का नियम कहते हैं। याद रखें, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, सभी क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इन सभी क्वेश्चंस को एक कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा और इसे प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि practice is the key of success. अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हैं तो आपके सक्सेस में कोई कमी नहीं, नहीं रहेगी और आपका सक्सेस जरूर ही प्राप्त होगा। और यहाँ पे प्रश्न था कि किसी सतह पर विद्युत फ्लक्स की परिभाषा दें, या आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि विद्युतीय फ्लक्स की परिभाषा दें और इसका मात्रक भी पूछ लिया जाता है। तो विद्युत क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका जो मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम्ब होता है। और बीमीय सूत्र क्या हो जाएगा, एम एल क्यू टी के पावर माइनस तीन और ए इनवर्स हो जाएगा। आप बीमीय सूत्र जरूर ही याद रखें और इसके मात्रक को जरूर ही याद रखें, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में ज़्यादातर आपको मात्रक या बीमीय सूत्र पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव के लिए। तो ये दो नंबर के लिए सभी सवाल है दोस्तों। एक बार और इसे रिकॉल कर लेंगे कि विद्युत क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका जो मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम्ब होता है। और बीमीय सूत्र जरूर ही याद रखें दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि द्वितीयक इंद्रधनुष को समझाएं। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि द्वितीयक इंद्रधनुष को समझाएं। तो वैसा इंद्रधनुष जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन तथा दो बार पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के क्रिया के फलस्वरूप होता है तो द्वितीयक इंद्रधनुष कहलाता है। इसमें लाल रंग जो होता है वह नीचे होता है तथा बैंगनी रंग ऊपर होता है। एक बार और इसे रिकॉल करने का प्रयास करेंगे ताकि आपको हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट याद हो जाए अभी के अभी। तो वैसा इंद्रधनुष जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन तथा दो बार पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के क्रिया के फलस्वरूप होता है तो उसी को ही द्वितीयक इंद्रधनुष कहते हैं और इसमें लाल रंग नीचे और बैंगनी रंग ऊपर रहता है। अगर ये तो क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछा ही गया था। अगर प्राथमिक इंद्रधनुष अगर आपसे पूछे प्राथमिक इंद्रधनुष, तो आप इसी प्रकार से लिखेगा कि वैसा इंद्रधनुष जिसका निर्माण दो बार अपवर्तन बल्कि एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन के क्रिया के फलस्वरूप होता है तो उसे ही प्राथमिक इंद्रधनुष कहते हैं। और इसमें जो लाल रंग होता है वह ऊपर की तरफ होता है और बैंगनी रंग नीचे की तरफ होता है। उम्मीद करते हैं आपको दोनों परिभाषाएं आसानी से याद हो गया होगा। अगर दोस्त अगर आप, आप चैनल से नए जुड़े हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों में ज़रूर अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पे देख रहे हैं कि प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए आवश्यक शर्तों को लिखें। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए दो शर्त निम्नलिखित होते हैं, ज़्यादातर दो ही शर्त पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में दो नंबर के लिए। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए निम्नलिखित दो शर्त होते हैं। ये वाला जो लाइन है इसे आप जरूर लिखने का प्रयास कीजिएगा बोर्ड एग्जाम में, ठीक। तो पहला है आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण ये है इसकी शर्त कि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से बड़ा होता है। और दूसरा है प्रकाश की किरण को सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए, यानी कि जो प्रकाश किरण जो निकल रही है उसे सघन माध्यम से विरल माध्यम में अवश्य ही जाना चाहिए। ये इसकी शर्त होता है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, यानी कि T I R total internal reflection का। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को भी अच्छे से देख लेते हैं। और प्रश्न में, में भी पूछ लिया गया था, ये प्रश्न था कि आवेश के आयतन घनत्व की परिभाषा दीजिए एवं इसके मात्रक को भी लिखिए। बहुत ही अच्छा सवाल है कि आवेश के आयतन घनत्व से आप क्या समझते हैं। तो प्रति एकांक आयतन पर उपस्थित आवेश को ही आयतन आवेश कहते हैं और इसे रो से सूचित करते हैं, ठीक। और इसका जो मात्रक होता है कूलम प्रति मीटर क्यूब होता है और विमीय सूत्र ए टी एल के पावर माइनस क्यू होता है। तो ये रो बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन भी। तो ये प्रश्न में भी आपको डाउट नहीं होगा कि प्रति एकांक आयतन पर उपस्थित आवेश को ही आयतन आवेश घनत्व कहते हैं और इसे रो से सूचित करते हैं। रो बराबर हो जाएगा क्यू अपन भी और इसका जो मात्रक होता है कूलम प्रति मीटर क्यू हो, हो जाएगा और इसका विमीय सूत्र हो जाएगा ए टी एल के पावर माइनस तीन। अब ऑब्जेक्टिव के लिए आप क्या कीजिएगा, आपको मात्रक जरूर ही याद रखना चाहिए और विमीय सूत्र जरूर ही याद रखना चाहिए। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको सेशन अच्छी लगी होंगी। अगर लगी होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल से नए जुड़े हों तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अर्धचालक से आप क्या समझते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि अर्धचालक क्या होता है। तो वैसा पदार्थ जिनकी चालकता चालक और अचालकों के बीच होता है तो उसे ही अर्धचालक कहते हैं। जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया आदि हो जाएगा। तो वैसा पदार्थ जिनकी चालकता चालक और अचालकों के बीच होता है तो उसे ही अर्धचालक कहते हैं। अब ये वाला जो सिलिकॉन जर्मेनियम है ये उदाहरण में ज़्यादातर पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में। तो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों एक ही बार क्लियर हो जा रहा है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी क्वेश्चंस को इस प्रकार से लिखा गया है ताकि आप इस वीडियो को एक से दो बार भी अगर देख लेते हैं तो आपको पूर्णतः याद हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। अगर आप लिख लेते हैं तो आपको हंड्रेड क्या दो सौ परसेंट आपको याद हो जाएगा, यानी कि आप कभी नहीं भूल पाएगा। और बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न अगर आता है तो आप बिल्कुल ही आसानी से लिख पाएंगे। संपोषी व्यतिकरण के लिए दो आवश्यक शर्तों को लिखे। ज़्यादातर क्या होता है कि एक व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्त पूछा जाता है और संपोषी व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्त पूछा जाता है और प्रकाश सॉरी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए आवश्यक शर्त पूछे जाते हैं। यानी कि तीन ही शर्त हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग दो ही शर्त को जाने हैं। नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें हम लोग व्यतिकरण के लिए आवश्यक शर्तों को जानेंगे। तो संपोषी व्यतिकरण के लिए आवश्यक जो शर्त है वह निम्न है। ये वाला जो शब्द है ये आपको जरूर ही लिखना चाहिए बोर्ड एग्जाम में। अगर नहीं भी लिखते हैं तो कोई बात नहीं, आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा। तो पहला है इसमें कलांतर का मान पाई का समगुणज होता है और यहाँ पे फाई बराबर हो जाएगा क्यू एन एक्स, यानी कि पाई के समगुण, यानी कि ये जो पाई है ये हो जाएगा, ठीक। समगुणज होना चाहिए, यानी कि गुणज कहने का अर्थ है दो चार छः, यानी कि विषम संख्या नहीं होना चाहिए, ये समगुणज होना चाहिए। और विनाशी कहता तो इसमें विषम गुणज होता, ठीक। तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा कि इसमें कलांतर का मान पाई का समगुणज हो जाएगा। और यहाँ पे है कि पथांतर का मान लेमडा बाई टू का समगुणज होना चाहिए, जो इसका पथांतर हो जाए होता है। और डेल्टा एक्स बराबर हो जाएगा two N A lambda upon two, यानी कि लेमडा बाई टू का समगुणज हो जाएगा। एन का मान आप लिख सकते हैं दो चार छः आठ, कुछ भी लिख सकते हैं एन का मान। और यहाँ पे पूछा पूछा गया था कि चुंबकीय विभव की परिभाषा दे। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों। आपसे निवेदन है कि इन सभी क्वेश्चंस को आप एक कॉपी पर ज़रूर उतार लीजिएगा, आपको हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट याद भी हो जाएगा। और बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न आता है तो आप आसानी से लिख पाएंगे। तो इकाई धन आवेश को अनंत से चुंबकीय क्षेत्र में लाने में किया गया कार्य को ही चुंबकीय विभव कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये आपको याद हो गया होगा कि इकाई धनावेश को अनंत से चुंबकीय क्षेत्र में लाने में किया गया जो वर्क होता है उसी को ही चुंबकीय विभव कहते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को भी आसानी से देख लेंगे।
और यहाँ पे पूछ दिया गया था कि ट्रांसफार्मर में तार में ताम्र क्षय को समझाएं, ट्रांसफार्मर में कहा है। तो प्राथमिक कुंडली एवं द्वितीयक कुंडली के तार में धारा के प्रवाहित होने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस प्रकार विद्युत ऊर्जा ऊष्मा के रूप में क्षय होता है, जिसे ही ताम्र क्षय कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको एक बार में भी लगभग 80% समझ में आ गया होगा। तो चलिए 100% समझाने का प्रयास कर, करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे प्राथमिक कुंडली एवं द्वितीयक कुंडली के तार में धारा के प्रवाहित होने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस प्रकार विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा के रूप में क्षय होता है, जिसे ही ताम्र क्षय कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको 100% याद भी हो गया होगा। ठीक, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सौर सेल को समझाए, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि सौर सेल क्या होता है। तो सौर सेल एक पीएन जंक्शन डायोड है जो सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। यह प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सौर सेल एक पीएन जंक्शन डायोड है जो सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है, यानी कि परिवर्तित करता है। यह जो सौर सेल होता है यह प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत पर आधारित रहता है। उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छी लग रही होंगी। अगर लग रही होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल से नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बीटा किरणों के दो गुणों को लिखे, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि बीटा किरणों के दो गुणों को लिखे। तो सबसे पहले जो लिखेंगे कि बीटा किरणों के दो गुण निम्नलिखित होते हैं। पहला है यह किरणें प्रायः ऋणावेशित कणों से मिलकर बनती है, यानी कि निगेटिव कणों से मिलकर बनती है। याद रखेगा ये किरणें जो होती है प्रायः ऋणावेशित कणों से मिलकर बन कणों से मिलकर बनती है। और दूसरा है इसकी जो भेदन क्षमता होती है वह अल्फा कणों की अपेक्षा सौ गुनी अधिक होती है। जो बीटा किरणें होती है इसकी भेदन क्षमता अल्फा कणों से सौ गुनी अधिक होती है, और सबसे अधिक जो भेदन क्षमता होती है वह गामा किरणों की होती है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर अब तक आपको मालूम चल गया होगा। और यहाँ पे एन टाइप अर्धचालक पूछा है, एन प्रकार पूछे या एन टाइप, इस दोनों ये इंग्लिश शब्द है और ये हिंदी शब्द है। तो एन टाइप अर्धचालक को समझाए तो यदि शुद्ध जर्मेनियम पे पंच संयोजक तत्व एस बी I osmium मिला दिया जाए तो इस प्रकार की बना अर्धचालक को एन टाइप अर्धचालक कहते हैं। अगर ऑस्मियम मिला दिया जाए अगर जर्मेनियम में तो उसमें अर्धचालक का निर्माण हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको एक बार में समझ में आया होगा होगा कि यदि शुद्ध जर्मेनियम में पंच संयोजक तत्व एस बी या ए एस मिला दिया जाए तो इस प्रकार के बना अर्धचालक को ही एन टाइप अर्धचालक कहते हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को भी अच्छे से देख लेते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे, किसी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स की परिभाषा दे, या आपसे पूछेगा कि विद्युत फ्लक्स की परिभाषा दे और इसका मात्रक भी लिखें। तो आप लिखेंगे बिल्कुल ही आसानी से कि विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका इसका जो मात्रक होता है वह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम होता है और इसका जो बीमीय सूत्र हो जाएगा एम एल क्यू टी के पावर माइनस क्यू ए इनवर्स हो जाएगा। इसका बीमीय सूत्र याद रखें और मात्रक याद रखें। और ये जो होता है गणितीय मान फाई ई बराबर हो जाएगा vector E dot vector A, और जब वेक्टर हटेगा यहाँ से तो E E dot D A cos theta हो जाएगा, याद रखेगा। तो एक बार में भी आपको याद हो, हो गया होगा कि विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका ये सही मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम होता है। बीमीय सूत्र जरूर ही याद रखें। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि पाश्चन श्रेणी से आप क्या समझते हैं। बहुत ही अच्छा सवाल है कि पाश्चन श्रेणी से आप क्या समझते हैं। जब हाइड्रोजन का परमाणु किसी उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में आता है तो उसे ही पाचन श्रेणी कहते हैं। यानी कहने का अर्थ है दोस्तों, जब मान लीजिए ये हाइड्रोजन इस प्रकार से वो हो रहती है, तो जब हाइड्रोजन का परमाणु किसी उच्च ऊर्जा स्तर से, मान लीजिए उच्च ऊर्जा स्तर से स्तर है, वह निम्न ऊर्जा स्तर में जब आता है तो उसे ही पाचन श्रेणी कहते हैं। याद रखिएगा वन बाई लेमडा बराबर हो जाएगा R H into one upon three square और minus one upon N square. इसका ये गणितीय मान याद रखिएगा। गणितीय मान भी अगर आप बोर्ड एग्जाम में नहीं लिखते हैं तो भी आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा अगर ये परिभाषा लिखते हैं तो, ठीक। तो जब हाइड्रोजन परमाणु किसी उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में आता है तो उसे ही पाचन श्रेणी कहते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे कि किसी स्थान पर किसी स्थान पर के आभासी नमन कोण से आप क्या समझते हैं। ये ये क्वेश्चन पूछा गया था, या आपसे पूछेगा कि ये भासी नमन कोण से आप क्या समझ समझेंगे या क्या समझते हैं। तो पृथ्वी के कारण परिणामी चुंबकीय क्षेत्र तथा उसके क्षैतिज घटक के बीच बने कोण को ही आभासी नमन कोण कहते हैं और इसे डेल्टा से सूचित करते हैं। याद रखेगा कि पृथ्वी के कारण परिणामी चुंबकीय क्षेत्र तथा उसके क्षैतिज घटक के बीच बने कोण को ही आभासी नमन कोण कहते हैं और इसे डेल्टा से सूचित करेंगे। और यहाँ पे पूछा गया था कि विद्युत अनुनाद को समझाएं। काफ़ी अच्छा सवाल है कि विद्युत अनुनाद आखिर होता क्या है। तो यदि किसी एलसीआर परिपथ का प्रतिबाधा निम्न हो तो परिपथ धारा अधिकतम होता है। अगर एलसीआर परिपथ का जो प्रतिबाधा होता है वह मान लीजिए कम होए तो उसकी जो धारा होती है वह अधिकतम होती है, उसे ही उसे ही हम लोग विद्युत अनुनाद के नाम से जानते हैं। तो यदि किसी एलसीआर परिपथ का प्रतिबाधा निम्न होता है तो परिपथ धारा अधिकतम होता है, तो उसे को ही विद्युत अनुनाद कहेंगे। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि नेत्र की समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं। काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि नेत्र की समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं। तो ये तो प्रश्न आपको लगभग क्लास टेंथ में ही मालूम हो गया होगा कि नेत्र की समंजन क्षमता क्या होता है, लेकिन ये ट्वेल्थ में भी ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है। नेत्र लेंस की फोकस दूरी बदलने की क्षमता को ही नेत्र लेंस की नेत्र की समंजन क्षमता कहते हैं। और इसमें क्या होता है कि नेत्र अपनी आवश्यकता के अनुसार फोकस दूरी को कम या अधिक कर अपनी समंजन स्थापित करता है। तो आपको एक बार में भी याद हो गया होगा दोस्तों कि नेत्र नेत्र लेंस की फोकस दूरी बदलने की क्षमता को ही नेत्र नेत्र की समंजन क्षमता कहते हैं। इतना भी अगर आप लिखते हैं, लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा दो अंक। अगर ये भी लिखते हैं तो अच्छा ही है कि नेत्र अपनी आवश्यकता के अनुसार फोकस दूरी को कम या अधिक कर अपनी समंजन स्थापित करता है। और पूछा गया था कि नेंड द्वारा को बताएं, तो नेंड किससे बना है, तो वह एंड से ही बना है, याद रखेगा। तो एंड गेट तथा नॉट गेट के संयोग से बने गेट को ही नेंड गेट कहते हैं। तो ये हो, हो जाएगा इनपुट और ये हो जाएगा आउटपुट। इसमें इनपुट में ए और बी दोनों रहेगा और आउटपुट में ये हो जाएगा नेंड गेट का बुलिय व्यंजक, ठीक। तो इसमें देखिए अगर और जीरो जहाँ जहाँ जीरो रहेगा, अगर ए और बी अगर जीरो रहेगा तो इसमें रहेगा वन, ये नेंड में। अगर इसमें भी जीरो और इसमें वन, जहाँ अगर आपको जीरो दिखाई देगा वहाँ वन वन रहेगा और जहाँ एक अगर दिखाई देगा तो वहाँ ये जीरो हो जाएगा, ठीक। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। ये इसका एथी है, बुलिय व्यंजक है। और यहाँ पे पूछा गया था कि आवृत्ति मॉडलन को समझाएं। तो इसमें क्या होता है दोस्तों कि रेडियो तरंगों की आवृत्ति का ध्वनि संकेतों के दाब परिवर्तन या चित्रों की प्रकाश तीव्रता के अनुसार परिवर्तित करने की प्रक्रिया को ही आवृत्ति मॉडलन कहा जाता है। एक बार में भी आपको याद कराने की कोशिश करेंगे कि रेडियो तरंगों की आवृत्ति को ध्वनि तरंगों सॉरी ध्वनि संकेतों के दाब परिवर्तन या चित्रों की प्रकाश तीव्रता के अनुसार परिवर्तित करने की प्रक्रिया को ही आवृत्ति मॉडलन कहा जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों हम लोग 20 क्वेश्चंस को अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप अपने दोस्तों को ज़रूर इस चैनल के बारे में बताइएगा दोस्तों। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में दोस्तों, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।